हेलो प्यारे बच्चों, आज हम कर रहे हैं वर्कशीट नंबर 87 जो आप सभी को 17 फरवरी को मिल रही है। ये वर्कशीट टेंथ क्लास के लिए है और जैव प्रक्रम पर आधारित है। वर्कशीट के अंदर बेटा आपको स्टैंजा दिया हुआ है, केस स्टडी वाला क्वेश्चन है, एक पैराग्राफ आपको दे दिया जाएगा, उसके, उस पर आधारित कुछ प्रश्न पूछे जाएँगे। फाइनल पेपर में आपको पाँच क्वेश्चन दिए होंगे, उसमें से कोई चार करने होंगे। तो ध्यान से देखेंगे, हमारे भोजन में बहुत से बड़े कण होते हैं जिन्हें हमारा शरीर सीधे तौर पर अवशोषित नहीं करता। पाचन क्रिया इन कणों को छोटे कणों में तोड़ती है, जिससे ये शरीर के सरल पदार्थों में घुलकर रुधिर में मतलब रक्त में प्रवेश करते हैं। हमारे पाचन तंत्र के अंग कुछ रसायनों को अपने आप बेटा उत्पन्न करते हैं, जो भोजन का विघटन करते हैं मतलब भोजन को तोड़ते हैं। इन्हें एंजाइम कहते हैं। प्रत्येक एंजाइम का एक विशेष भोज्य कणों पर ही कार्य करने का उनका लक्ष्य होता है, ठीक है। इसका मतलब बहुत सारे एंजाइम होंगे, अगर पाँच पोषक तत्व हैं तो पाँचों को तोड़ने के लिए अलग-अलग एंजाइम होंगे। बेसिकली वसा को तोड़ने के लिए, कार्बोहाइड्रेट को, प्रोटीन को तोड़ने के लिए हमारे पास इन दोनों तीनों चीज़ों को तोड़ने के लिए एंजाइम होते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, यकृत से स्रावित पित्त रस भोजन को क्या करता है बेटा? अभी हमें याद था पाचन तंत्र अपना, सभी बच्चों को पाचन तंत्र याद है तो हम वो ही बना के देखते हैं जरा पाचन तंत्र। उसके अंदर हमने सीखा है मुंह से, मुंह के अंदर भी एक एंजाइम निकलता है, है ना, सलाइवरी ग्लैंड से, लार ग्रंथि से, और उसके बाद भोजन अमाशय में जाता है। अमाशय के बाद जब भोजन बाहर निकलता है तो वो अम्लीय होता है। इस अम्लीय को क्षारीय बनाने का कार्य इस पित्त रस का होता है। यकृत से निकलने वाले, ये यकृत भाग है आपका, इससे निकलने वाले रस से ही मतलब क्षारीय कर देता है ये रस उस खाने को जो बाहर निकलता है। एंजाइम एमाइलेज किस पोषक तत्व पर कार्य करता है? एमाइलेज जो एंजाइम है वो मुंह से निकलता है, इसीलिए ये मंड पर कार्य करता है। मैंने बताया था एंजाइम तीनों चीज़ों पे अलग-अलग एंजाइम कार्य कर रहे होंगे। भोजन का पाचन कहाँ से शुरू होता है बेटा? मुंह से शुरू हो जाता है। मुंह में सबसे पहला एंजाइम निकलता है, तो इसका आंसर आ गया ए, थर्ड का आंसर। आगे चलते हैं। पेप्सिन और ट्रिप्सिन एंजाइम पाए जाते हैं। अब देखो पेप्सिन जो है ये भी प्रोटीन पे कार्य करता है, ट्रिप्सिन जो है ये भी प्रोटीन पर ही कार्य करता है। दोनों एक ही चीज़ पर कार्य कर रहे हैं, ध्यान रखेंगे दोनों ही एक चीज़ पे कार्य कर रहे हैं, प्रोटीन पर। लेकिन पेप्सिन तो मिला अमाशय में, जबकि जो ट्रिप्सिन है वो बेसिकली बेटा क्षुद्रांत के अंदर खुल रहा होता है, मतलब वो आपका अग्नाशय से निकल रहा होगा। ठीक है, तो answer is your B part, अमाशय और अग्नाशय। अब हम ग्राफ की तरफ चलते हैं। ग्राफ दिया हुआ है, ध्यान से देखेंगे। ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चन है। ये कहता है एक ग्राफ आपको पाचन तंत्र का दिया हुआ है जिसमें दो एंजाइम दिखाए हैं। एक एंजाइम है ए एक्स जैसे यहाँ लिखा हुआ है और वाई सबको दिखाई दे रहा है। ये दोनों अधः स्तर है, मतलब दोनों ही एक चीज़ पर कार्य करते हैं। अभी मैंने ऊपर बताया था दोनों दो ऐसे ये प्रोटीन पर कार्य कर रहे होंगे दोनों ही। ठीक है, अब ये कौन से हो सकते हैं, ध्यान से देखने के बाद हमें पता लगा कि वैसे एमिलेज और लाइपेज भी काम कर रहे थे, इनको नहीं देखेंगे हम, देखेंगे दोनों सेम इस पे काम करने वाले कौन से होंगे बेटा, प्रोटीन पर काम करने वाले पेप्सिन और ट्रिप्सिन। पेप्सिन जो है अमाशय में निकलता है, इधर अमाशय में एसिडिक होता है, एक से लेकर पाँच तक का कितना ज़बरदस्त एसिड है यहाँ पर अमाशय में, सब कुछ चीज़ें गला रहा है। और यहाँ छः से नौ है, इसका मतलब ये बेसिक इन नेचर है। पहला अम्लीय है, दूसरा क्षारीय है। पहला काम कर रहा है प्रोटीन पे, दूसरा भी कार्य कर रहा है प्रोटीन पे। इसने कहा है दोनों सेम पर कार्य कर रहे होंगे, है ना। और एक्स और वाई क्या होंगे, तो पहला पेप्सिन और दूसरा ट्रिप्सिन होगा। ये इसका आंसर है। तो बच्चों अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर कुछ नहीं समझ में आता तो क्या करना है, कमेंट बॉक्स में लिख देना है, जिससे कि मैं नेक्स्ट वीडियो अच्छे से बनाऊं या फिर आपके प्रश्न का उत्तर दे सकूं। Thank you for watching बच्चों।